Ayurved baba channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज बात करेंगे ब्रह्मचारी के नियम। ब्रह्मचर्य वर्णाश्रम का पहला आश्रम भी है, जिसके अनुसार ये जीरो से 25 वर्ष तक की आयु का होता है और जिस आश्रम का पालन करते हुए विद्यार्थियों को भावी जीवन के लिए शिक्षा ग्रहण करनी होती है। जैसा कि ऊपर बताया गया है कि ब्रह्म का अर्थ ज्ञान भी है, अतः ब्रह्मचारी को ब्रह्मचर्य अर्थात ज्ञान प्राप्ति के लिए जीवन बिताना चाहिए। विद्यार्थी के लिए ज्ञान ही ब्रह्म तुल्य है। पूर्ण तन्मयता से ज्ञान की प्राप्ति करना ही उसका मुख्य उद्देश्य होता है। उसे ब्रह्म चिंतन के साथ पूर्ण लगन से अपने ज्ञान का अर्जन करना होता है। ब्रह्मचर्य का पालन करने से उसकी बुद्धि तीव्र होती है, उसकी स्मरण शक्ति तीव्र होती है, चेहरे पर ओज तेज होता है। जैसा कि विवेकानंद जी ने कहा है कि केवल 12 वर्ष तक अखंड ब्रह्मचर्य से अद्भुत शक्ति प्राप्त होती है। ब्रह्मचारी को स्त्रियों के रूप लावण्य का ध्यान नहीं करना चाहिए तथा उसके गुण, स्वरूप और सुख का भी वर्णन नहीं करना चाहिए। उनसे दूर रहना चाहिए, उनके साथ कोई खेल आदि नहीं खेलना चाहिए, उनकी और काम दृष्टि से बार बार नहीं देखना चाहिए। नजर जाए तो हटा लेनी चाहिए। एकांत में किसी स्त्री के साथ नहीं रहना चाहिए, उनके मोह जाल से दूर रहना चाहिए। एक शब्द में यही है कि अपने उद्देश्य परमानंद की प्राप्ति को पल पल ध्यान में रखते हुए विषय विकार से दूर रहने के अभ्यास को प्रगाढ़ करना चाहिए। ब्रह्मचर्य का अर्थ अपने खान पान पर भी नियंत्रण करना भी है। ब्रह्मचारी मांस से, अत्यधिक खट्टे या नमकीन भोजन से और बहुत मसालेदार भोजन से भी संयम रखते हैं। गांधी जी, जो कि एक जाने माने ब्रह्मचारी भी थे, ने अपने पूरे जीवन भर सादा ही भोजन किया। ब्रह्मचर्य विषय पर स्वामी विवेकानंद जी ने कहा है कि ईश्वर को पाने के एकमात्र लक्ष्य के साथ मैंने स्वयं बारह वर्ष तक अखंड ब्रह्मचर्य का पालन किया है। उससे मानो कि एक पर्दा सा मेरे मस्तिष्क से हट गया है। इसलिए मुझे अब दर्शन जैसे सूक्ष्म विषय पर भाषण देने के लिए भी ज्यादा तैयारी करना या सोचना नहीं पड़ता। मान लो कि मुझे कल व्याख्यान देना है, जो भी मुझे बोलना होगा वह मेरी आंखों के सामने कई चित्रों की तरह आज रात को गुजर जाता है और अगले दिन मैं वही सब जो मैंने देखा था शब्दों में व्यक्त कर देता हूं। जो कोई भी बारह वर्ष के लिए अखंड ब्रह्मचर्य का पालन करेगा वह निश्चित रूप से इस शक्ति को पाएगा। यदि यज्ञ वेदों के कर्मकांड का आधार है तो निश्चित रूप से ब्रह्मचर्य ज्ञान कांड का आधार है। संस्कृत का शब्द ब्रह्मचारी है, जो कि कामजित शब्द का पर्याय है, वह जिसका उसके काम वेग पर पूरा नियंत्रण है। जीवन का हमारा लक्ष्य मोक्ष है, वह ब्रह्मचर्य या पूर्ण संयम के बिना कैसे पाया जा सकता है? एनसाइक्लोपीडिया ब्रिटेनिका का सेट देखकर उनके शिष्य ने कहा, इन सारी किताबों को एक जीवन में पढ़ना लगभग असंभव है। स्वामी जी पहले ही दस खंड समाप्त कर चुके थे, अतः स्वामी जी ने कहा, इन दस खंडों में से जो चाहो पूछ लो।
और मैं तुम्हें सबका उत्तर दूँगा। स्वामी जी ने न सिर्फ़ भाव को यथावत बताया, बल्कि हर खंड से चुने गए कठिन विषयों की मूल भाषा तक कई स्थानों पर दोहरा दी। शिष्य स्तब्ध हो गया। उसने किताबें एक तरफ़ रख दी, यह कहते हुए कि यह मनुष्य की शक्ति के अंदर नहीं है। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद।